Hello dosto, kya halchal। दोस्तों Paytm postpaid की सर्विस को लगभग मैं सिक्स मंथ से यूज कर रहा हूं और आज की इस वीडियो में मैं देने वाला हूं Paytm postpaid का review with full details information. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन की। दोस्तों Paytm postpaid buy now pay later की सर्विस है जिसके अंदर आपको क्रेडिट लिमिट दी जाती है, जिस क्रेडिट लिमिट का यूज आप जरूरत के टाइम पे कर सकते हो एंड बाद में इसका रिपेमेंट भी कर सकते हो। दोस्तों बात करें इसके पेरेंट कंपनी की, तो ये पेटीएम के थ्रू ही मैनेज किया जाता है। दोस्तों बात करें लेंडिंग पार्टनर की, तो इन्होंने Clicks Finance and Aditya Birla Finance Limited के साथ पार्टनरशिप कर रखी है। दोस्तों बात करें अवेलेबिलिटी की, तो इसका यूज आप पेटीएम ऐप के अंदर ही कर सकते हैं। इसकी सर्विस आपको पेटीएम के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। पेटीएम ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन Paytm postpaid के बारे में। अब हम बात करते हैं बेनिफिट्स एंड फीचर्स के बारे में। तो सबसे बड़ा बेनिफिट्स ये है कि इसमें आपको किसी भी प्रकार का हिडन चार्जेस देखने के लिए नहीं मिलता है, ना ही इसमें आपको एनुअल चार्ज देखने के लिए मिलता है, ना ही कोई ज्वाइनिंग फीस देखने के लिए मिलती है। इसमें किसी भी प्रकार का सब्सक्रिप्शन फीस देखने के लिए नहीं मिलता है। इसमें आपको इंस्टेंट क्रेडिट लिमिट मिल जाती है। जब आप क्रेडिट लिमिट एनरोल करोगे तो किसी भी प्रकार के गारंटी की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों इसमें आपको साठ हजार रुपए तक की क्रेडिट लिमिट मिल सकती है, डिपेंड करता है आपके सिबिल स्कोर पर। जो भी आपको क्रेडिट लिमिट मिलती है इसकी जो वैलिडिटी रहती है वो बारह महीने से लेकर चौबीस महीने के बीच में रहती है। और दोस्तों जो आपको क्रेडिट लिमिट मिलती है इसका आप यूज कर सकते हो। कई जगह ये एक्सेप्टेंस है, हंड्रेड प्लस मर्चेंट है जहां पास आप Paytm postpaid का इस्तेमाल कर सकते हो, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों तरीके से। दोस्तों Paytm postpaid का यूज आप पेटीएम के अंदर जो भी सर्विसेज दी जाती है, जैसे रिचार्जेस हो गया, बिल पेमेंट हो गया, उस पर आप कर सकते हो। दोस्तों Paytm postpaid hundred percent digitally and secured है और ये पेटीएम के थ्रू मैनेज किया जाता है, तो आप इस पे ट्रस्ट भी कर सकते हो। दोस्तों जो भी आप यूजेस करते हो और उसको आप ईएमआई पे इजिली कन्वर्ट कर सकते हो। ये भी ऑप्शन आपको Paytm postpaid के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। ईएमआई के बारे में मैं आपको आगे भी बताऊंगा। दोस्तों सबसे बड़ा मेन फीचर ये है कि जो भी आप लिमिट का यूज करते हो, रीपेमेंट टाइम टू टाइम करते हो, तो आपका एक रिपोर्ट जनरेट होता है जिसको ये एनबीएफसी भेजती है क्रेडिट ब्यूरो पे। उसके बाद आपका सिविल स्कोर अच्छा हो जाता है, यानी कि क्रेडिट स्कोर, और बाद में आप किसी भी क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे, आपका अच्छा सिविल स्कोर रहेगा तो आपको क्रेडिट कार्ड भी इंस्टेंट मिल जाएगा। तो ये बेनिफिट है Paytm postpaid का यूज करने का। तो दोस्तों ये थे कुछ benefits and feature Paytm postpaid के। अब हम बात करते हैं कि Paytm postpaid के अकाउंट कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों Paytm postpaid के टोटल तीन वेरिएंट है। सबसे पहला है मिनी यूजर्स, दूसरा है लाइट यूजर्स और तीसरा है डी लाइट यूजर्स। तो हम बात करते हैं मिनी यूजर्स की। दोस्तों मिनी यूजर्स उनको मिलता है जिनका क्रेडिट स्कोर एक से सात सौ के बीच में होता है और इसमें आपको जो लिमिट दी जाती है दो सौ पचास रुपए से लेके एक हजार के बीच में दी जाती है। इसका ड्रॉबैक ये है कि इसमें आपको कन्वीनियंस फीस लगती है।
जब भी आप रीपेमेंट करते हो तो। दोस्तों कन्वीनियंस फी क्या है वो मैं आपको आगे भी बताऊंगा। दोस्तों अब बात करते हैं लाइट यूजर्स के बारे में। इसके लिए आपका सिबिल स्कोर 700 से 900 के बीच में होना चाहिए। दोस्तों इसमें जो क्रेडिट लिमिट है वो साठ हजार रुपए तक की मिल सकती है, लेकिन दोस्तों इसका भी ड्रॉबैक है, इसमें भी कन्वीनियंस फीस निर्धारित की गई है। दोस्तों अब हम बात करते हैं डीलाइट यूजर्स की। इसके लिए आपका सिबिल स्कोर 700 से 900 के बीच में होना चाहिए और साथ ही साथ पेटीएम के साथ आपका एक अच्छा बिहेवियर होना चाहिए और बाकी की जो क्रेडिट कार्ड है, ब्यूरो है, उनके साथ भी आपका एक अच्छा बिहेवियर होना चाहिए, जिसके कारण आपको इसमें साठ हजार रुपए तक की लिमिट मिल सकती है और इसमें किसी भी प्रकार की कन्वीनियंस फीस देखने के लिए नहीं मिलती है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं रिक्वायरमेंट्स की। इसके लिए आपका पेटीएम का कस्टमर होना जरूरी है, आपके पास Aadhaar card and PAN card होना जरूरी है। दोस्तों आपकी उम्र 20 या फिर इससे ज्यादा की होनी चाहिए। दोस्तों आपका जो आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, उसके साथ मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और वो मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए क्योंकि केवाईसी लगेगा ओटीपी के थ्रू। दोस्तों आपके पास ईमेल आईडी और वैलिड एक्टिव मोबाइल नंबर होना जरूरी है। तो दोस्तों अब मैं आपको स्टेप बता देता हूं कि आप इसे कैसे एक्टिवेट कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको पेटीएम एप्लीकेशन ओपन करना है और अपने अकाउंट से लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपको एक बैनर दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको कुछ नेसेसरी इन्फॉर्मेशन डालना है, जैसे कि पैन कार्ड हो गया, कॉन्टेक्ट इन्फॉर्मेशन हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, रजिस्टर्ड बैंक हो गया। उसके बाद आपको ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पे, जिसे आपको वेरीफाई करना है। उसके बाद आपको अपनी सेल्फी वेरीफाई करनी है और बाकी की डॉक्यूमेंटेशन करने के बाद आपको इसकी लिमिट मिल जाएगी। ये लिमिट 250 से साठ हजार के बीच में हो सकती है। और दोस्तों अगर आपको इंस्टेंट लिमिट नहीं मिलती है तो आपको वेटिंग लिस्ट दी जाएगी। चार छह महीने में ये वेटिंग लिस्ट क्लियर हो जाएगी, ऐसी संभावना है। दोस्तों Paytm postpaid को इनरोल करने के लिए काफी सारे वीडियो यूट्यूब पे मौजूद हैं, आप कोई भी देख सकते हैं। उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको प्रोसेस ना समझ में आया हो तो। दोस्तों एक बोनस टिप मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। अगर आपके पास फुल केवाईसी अकाउंट है, आपके नाम पे है, तो उस अकाउंट से आप अपने नाम पे ही Paytm postpaid लें, ताकि जो डॉक्यूमेंट है वो पूरा मैच होना चाहिए, जिसके कारण आपको इंस्टेंट क्रेडिट लिमिट मिल जाएगी। तो इस ट्रिक को आप अप्लाई कर सकते हो। चूंकि दोस्तों Paytm postpaid buy now pay later की सर्विस है तो इसमें चार्जेस एंड रीपेमेंट का भी सिस्टम होता है, तो मैं आपको समझा देता हूं। दोस्तों Paytm postpaid में थर्टी डेज का फ्री इंटरेस्ट पीरियड मिल जाता है। इसका जो बिल जनरेशन है हर महीने की पहली तारीख को हो जाता है और जो इसका मैक्सिमम ड्यू डेट है वो सेवंथ ऑफ एवरी मंथ है, यानी कि सात तारीख के अंदर आपको रीपेमेंट करना जरूरी हो जाएगा। अगर आप उसके बाद करेंगे तो आपको लेट पेमेंट फी लगेगा। तो लेट पेमेंट फी किस हिसाब से लगेगा, कितने अमाउंट पे लगेगा, वो मैं आपको समझा देता हूं। अगर आपने सौ रुपए से नीचे का यूज किया या फिर सौ रुपए यूज किया तो इसमें कोई भी लेट पेमेंट फी नहीं लगेगा। अगर आप एक सौ एक से दो सौ पचास के बीच में यूज करते हो तो अब आपको पच्चीस रुपए का चार्ज लगेगा। दो सौ इक्यावन से पांच सौ के बीच में पचास रुपए लगेगा। पांच सौ एक से एक हजार के बीच में सौ रुपए लगेगा। एक हजार एक रुपीज से पच्चीस सौ के बीच में दो सौ पचास रुपए लगेगा। पच्चीस सौ एक से पांच हजार के बीच में आपको पांच सौ रुपए लगेगा और पांच हजार एक से ज्यादा का अमाउंट अगर आप यूज किए हो, इसका अगर आप रीपेमेंट करने जाओगे तो इस पे सात सौ पचास रुपए का लेट पेमेंट फी लगेगा पर मंथ के हिसाब से। इसके साथ में आपको अठारह परसेंट का जीएसटी अलग से लगेगा। दोस्तों जो मैं आपको चार्जेस बता रहा हूँ बिल्कुल लेटेस्ट है, अपडेटेड है। अब दोस्तों बात करते हैं Paytm postpaid के कन्वीनियंस फी के बारे में। ये जो कन्वीनियंस फीस है ये लाइट एंड मिनी यूजर्स के लिए एप्लीकेबल हो रही है। इसमें वन परसेंट से लेकर थ्री परसेंट प्लस जीएसटी का चार्ज लग सकता है।
डिपेंड करता है यूजर्स के अकाउंट के ऊपर। ये फी तब लगेगी जब आप रीपेमेंट करने जाओगे जितने भी अमाउंट का। गाइस ये फी जरूरी है, ये लगेगी ही। अगर आप पेमेंट टाइम पे करते हो फिर भी आपको कन्वीनियंस फीस लगेगी अगर आप पेटीएम के लाइट एंड मिनी यूजर्स हो। यहाँ पास आप देख सकते हैं मेरा ही अकाउंट, मैंने टाइम पे रिपेमेंट किया था फिर भी मुझे कन्वीनियंस फीस लगी थी, आपके सामने मैंने प्रूफ दिखा दिया है। दोस्तों एक मैं पर्सनल सजेशन आपको देना चाहता हूं, अगर आप किसी भी प्रकार का बाय now पे लेटर यूज करते हो, क्रेडिट कार्ड यूज करते हो, तो उसकी पेमेंट आप टाइम पे कर दीजिए, नहीं तो आपका सिविल स्कोर इतना गिर जाएगा कि क्या बताएं आपको, इन फ्यूचर किसी भी प्रकार का क्रेडिट कार्ड नहीं मिलेगा। तो जितना आप यूज करते हो उसका पेमेंट आप टाइम टू टाइम करो, अगर नहीं है बस में तो आप उसे क्लोज कर दीजिए, क्योंकि मेरे साथ ये घटना हो चुकी है इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किया। दोस्तों Paytm postpaid के अंदर आपको ईएमआई की फैसिलिटी देखने के लिए मिल जाती है। इसके बारे में मैं आपको बता देता हूं कि ईएमआई पे किस प्रकार के चार्जेस लगते हैं। तो छह महीने की आपको मैक्सिमम ईएमआई देखने के लिए मिल जाती है, यानी कि दो महीने, तीन महीने, चार महीने, पांच महीने, छह महीने तक का आप कन्वर्ट कर सकते हैं। ईएमआई पे आपको इंटरेस्ट फी देखने के लिए मिल जाती है थर्टी परसेंट से लेकर थर्टी सिक्स परसेंट का पर एनम के हिसाब से है। अगर आप इसे मंथली कैलकुलेट करेंगे तो दो परसेंट से लेकर तीन परसेंट तक आता है। दोस्तों Paytm postpaid का ईएमआई जो जनरेशन का ऑप्शन है, और जब आपका बिल जनरेट होगा फर्स्ट तारीख को, यानी कि एवरी मंथ, तो आपको ईएमआई का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो जितना भी आप यूज किए हो उसका आप ईएमआई पे कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको दस परसेंट का मिनिमम डाउन पेमेंट करना जरूरी हो जाएगा। उसके बाद ही आप उसी अमाउंट को ईएमआई पे कन्वर्ट कर जाओगे। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर आप आठ हजार रुपए का यूज किए हो टोटल स्पेंड, आपका बिल जनरेट हो गया फर्स्ट ऑफ एवरी मंथ, तो आप एक तारीख के बाद ईएमआई पे उसे कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको आठ सौ रुपए का मिनिमम डाउन पेमेंट करना पड़ेगा। उसके बाद जो भी अमाउंट बचेगा उसको आप ईएमआई पे कन्वर्ट कर पाओगे। छह महीने तक का आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थी कुछ important information regarding Paytm postpaid. ये जानकारी न्यू एंड ओल्ड यूजर्स दोनों को हेल्प करेगी। अब आते हैं इस वीडियो के कंक्लूजन की तरफ। तो दोस्तों मैं आपके साथ कुछ वैलिड पॉइंट शेयर करना चाहता हूं जो कि कस्टमर रिव्यू एंड मेरे एक्सपीरियंस पे बेस्ड है। तो सबसे पहले बात करते हैं अप्रूवल की। दोस्तों Paytm postpaid का जो अप्रूवल है इजीली नहीं मिलता है। पेटीएम ने बोला है कि आपको इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। मेरे कई सारे दोस्त हैं जिनको अप्रूवल अभी तक नहीं मिला है, पांच से छह महीने हो गए, जबकि मुझे मिल गया है। तो इस चीज को पेटीएम को इंप्रूव करना चाहिए। दोस्तों अब बात करें क्रेडिट लिमिट की, जो कि मुझे सबसे बुरा लगा, क्योंकि आप अपना डिटेल देते हो, सब कुछ फिल कर देते हो, आपका सिविल स्कोर अच्छा है, फिर भी आपको हजार रुपए, दो सौ पचास रुपए, पांच सौ रुपए की क्रेडिट लिमिट मिलती है। मैं बहुत सारे buy now pay later application को यूज करता हूँ, जैसे कि सिंपल हो गया, लेजी पे हो गया, इन पे मुझे मिनिमम क्रेडिट लिमिट मिली थी पंद्रह सौ रुपए, पच्चीस सौ रुपए, पांच हजार रुपए ऐसे करके। लेकिन Paytm postpaid पे पांच सौ रुपए मिली, उसके बाद मैंने यूज किया, फिर एक हजार हुई, फिर तीन हजार हुई। तो मतलब ये पहले झांसा देते हैं, उसके बाद यूज करवाते हैं, फिर आपसे कन्वीनियंस फीस भी वसूलते हैं। अब कन्वीनियंस फीस आपको इसमें लगता है जो कि लाइट और मिनी यूजर्स के लिए एप्लीकेबल है, लेकिन दोस्तों बहुत सारे बाय now पे लेटर है जिन पे आपको कन्वीनियंस फीस देखने के लिए नहीं मिलती है। तो दोस्तों कंक्लूजन पे मैंने आपके साथ तीन वैलिड पॉइंट शेयर किए हैं। अब आप ये वीडियो देख चुके होंगे यहाँ तक, तो आपको समझ में आ गया होगा कि आपको Paytm postpaid यूज करना चाहिए, आगे कंटिन्यू करना चाहिए या फिर इसको क्लोज करना चाहिए। I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी और अगर आपको इसी तरीके की वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नीचे कमेंट करिए कि आगे आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसे भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अस्तला बीस्ता।